जय हिंद दोस्तों, मैं satish स्वागत करता हूं आपके channel exam practice with satish में। तो आज की वीडियो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज मैं लेकर के आया हूं ईवीएस पर्यावरण अध्ययन का प्रैक्टिस सेट नंबर 8, जो कि आपके KVS exam के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, साथ ही साथ CTET, UPTET और सुपर टेट के लिए भी ये इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है कि एटीएम का पूरा रूप क्या है, तो फुल फॉर्म ऑफ एटीएम क्या होता है। तो ये आपको पता ही होगा, automated teller machine. Automated teller machine जो इसका हो जाता है फुल फॉर्म। कई जगह ऑल टाइम मनी रहता है तो हम जनरली यूज में कह देते हैं, लेकिन इसका full form automated trailer teller machine होता है। बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा कि डेंगू रोग का वाहक कौन होता है, the carrier of dengue रोग डिसीज is. तो डेंगू रोग कौन फैलाता है आपका, हमारा जो एडीज मच्छर है, एडीज मॉस्क्यूटो है, उसके द्वारा हमारा डेंगू रोग फैलता है। यदि बात करें बाकी तो एनाफिलीज मच्छर से आपको पता है कौन सा होता है, मलेरिया रोग होता है। हमारे घरेलू, ए, मक्खियों से हमें हैजा रोग हो सकता है कई बार उनके काटने से। और बात करें यदि क्यूलेक्स मच्छर की, तो क्यूलो, क्यूलेक्स मॉस्क्यूटो से हमें फाइलेरिया रोग हो जाता है, फाइलेरिया रोग। तो ये, ए, आपकी कुछ इन्फॉर्मेशन थी। बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है कि यकृत, जो कि लीवर, मनुष्य, सॉरी, मनुष्य के शरीर की जैव रासायनिक प्रयोगशाला क्या है? Biochemical laboratory of human body is. तो स्टोमक है, लीवर है, बा-, बाउल है, आंत को आपको इंटेस्टाइन कहते हैं, आगे आप वृक्क है, किडनी है। तो आपकी जो जैव रासायनिक प्रयोगशाला बायोकेमिकल लेबोरेटरी किसे कहते हैं हमारे शरीर की? तो इसका सही उत्तर है आपका लीवर। लीवर को कहा जाता है बायोकेमिकल लेबोरेटरी। बात करें कि इसमें, तो इसमें चार तरह के एक हार्मोन रिलीज किए जाते हैं, निर्माण भी होता है, रिलीज भी किए जाते हैं। इसके वर्क को हम देख लें तो ये डिटॉक्सीफाई करता है भोजन को, हमारे, अ, डिटॉक्सीफाई करता है, मतलब उससे जो, अ, इन गलत चीज़ें जो होती हैं, जहरीली चीज़ें होती हैं, उनको वो हटाता है, डिटॉक्सीफाई करता है। प्रोटीन का निर्माण करता है हमारे, तो प्रोटीन का ये निर्माण करता है। आरबीसी जब नष्ट हो जाती है तो यहीं आकर वो आती है, आरबीसी का इसको कब्रिस्तान भी कहते हैं। अब बात करें कि यहाँ पे हेपेरिन एक होता है प्रोटीन, तो हेपेरिन का निर्माण होता है। हेपेरिन आपको पता है ये वो प्रोटीन है जो ब्लड क्लॉटिंग को लिए, ब्लड क्लॉटिंग नहीं होने देती या रक्त का थक्का ना नहीं जमने देती, तो हेपेरिन का भी निर्माण यहीं पर होता है।
और क्या काम होते हैं? यकृत वो काम करता है, कई बार जब ज़्यादा शुगर हो जाती है तो अधिक जो शुगर को ये किसमें चेंज कर देता है? अधिक शुगर को ये ग्लाइकोजन में ग्लाइकोजन में चेंज कर देता है कौन? ये यकृत से जो बाइल जूस निकलता है आप, सॉरी यकृत से जो हार्मोन्स रिलीज करते हैं वो क्या करते हैं? ग्लाइकोजन में चेंज कर देते हैं अधिक शर्करा को। तो इसका जो यकृत सही हो जाएगा, सही आंसर कि हमारे शरीर की बायोकेमिकल लेबोरेटरी कहा जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि हो, home of dog fish, dog fish आपने नाम सुना होगा। डॉग फिश कहाँ ए, का आवास क्या है, कहाँ पाई जाती है? तो ज़्यादातर ये समुद्री इलाके में पाई जाती है, हिंद महासागर में भी ये मिलती है। और इसका जो शरीर आप देखें तो बड़ा नहीं होता है, ये 30 से 60 सेंटीमीटर के लगभग होता है। और इसको डॉग फिश क्यों कहा जाता है? क्योंकि डॉग फिश इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसकी जो स्मेल करने की पावर है, सूंघने की शक्ति है, ये कितनी है, ये डॉग जैसी रहती है। क्योंकि जैसे आपको पता है डॉग की रहती है शक्ति सूंघने की, एक नेचुरल रहता है उसके पास, सेम इसके पास भी रहता है। आगे देखते हैं सीएनजी का फुल फॉर्म क्या है। तो सीएनजी का फुल फॉर्म है आपका कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। तो नेचुरल गैस इसका जनरली इसको कहते हैं नेचुरल गैस। और नेचुरल गैस में रहती क्या है, मीथेन ज़्यादातर इसमें यूज़ होती है और मीथेन लगभग 80 से 90 परसेंट इसमें रहती है। और जब इसको कंप्रेस करके सिलेंडर में भर दिया जाता है, व्हीकल में हम यूज़ करते हैं, तो इसका नेम पड़ जाता है क्या, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। तो जैसे चूँकि आपको पता है जैसे पेट्रोलियम जैसी चीज़ें हम क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं कई देशों से, लेकिन जो सीएनजी है हमारे देश में ही बनाई जाती है, जिसका यूज़ हम खुद करते हैं। तो ये सीएनजी, इसीलिए सीएनजी को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा दिया जाता है। सीएनजी के लिए अलग भी पेट्रोल पंप होते हैं आपके, सीएनजी पेट्रोल, सीएनजी पंप कह सकते हैं आप उसे, आप बड़े शहरों में आपको देखने को मिलते हैं। आगे देखते हैं वन्य जीव सप्ताह कब मनाया जाता है? तो ये हर साल मनाया जाता है 2 से 8 अक्टूबर। तो ये सेकेंड से एट्थ अक्टूबर को ये हर साल मनाया जाता है आपका वन्य जीव सप्ताह। Wild leaf wild life week is celebrated. यहाँ पर वन्य जीव के लिए हम सुरक्षा वगैरह ये सारी चीज़ें हमें बताई जाती हैं, सप्ताह मनाया जाता है। इस बार जो है एक अड़सठवां वन्य जीव ये मनाया गया था 2022 में। आगे बढ़ते हैं, राजस्थान के राज्य वृक्ष, राज्य पक्षी और राज्य जंतु क्रमशः हैं। बात आई राजस्थान की, तो यहाँ का आपने ट्री तो एक बार पढ़ ही रखा होगा आपने उसमें। तो खेजड़ी, गोडावण और चिंकारा, ये तीनों जो हैं राज्य वृक्ष है आपका खेजड़ी। गोडावण क्या है? गोडावण है आपका राज्य पक्षी है, और चिंकारा जो राज्य जंतु होता है, ये आपको पता होना चाहिए। आगे देखते हैं कि खेजड़ी क्या, खेजड़ी आपने सुना होगा, राजस्थान में बहुत एक फेमस एक पेड़ होता है, राज्य वृक्ष का तो दर्जा प्राप्त ही है इसे। इसकी लकड़ी बहुत मजबूत होती है।
तो स्ट्रॉन्ग होती है इसकी लकड़ी और इसका जो लकड़ी का यूज़ किया जाता है फर्नीचर बनाने के लिए यूज़ किया जाता है और भी इसके बहुत सारे यूज़ है, हल बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। और ऐसा वहाँ की कथा है, ए, कहा जाता है एक बार वहाँ पे अकाल पड़ गया था, बहुत सूखा पड़ गया था, तो लोगों ने इसकी छाल जो है उससे खा करके गुजारा किया था, इसलिए वहाँ पे इसे बहुत पवित्र पेड़ माना जाने लगा। तो इसलिए खेजड़ी को राज्य वृक्ष का भी दर्जा दिया गया। बात करें तो गोडावन की, तो गोडावन का एक दूसरा नाम भी है, आपने जरूर सुना होगा, इसको क्या कहा जाता है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है इसी का दूसरा नाम होगा, दूसरा नाम है, इसे आपको याद रखना है, कई बार इससे पूछ लेता है। मान लीजिए ऑप्शन में गोडावन की जगह यही लिखा है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, तो ये सही हो जाएगा। और चिंकारा जो कि हिरन के जैसा दिखने वाला है, इसको छोटा हिरन भी बोला जाता है, तो ये आपका ये प्रश्न का आंसर सही हो जाएगा। खेजड़ी जो कि राज्य वृक्ष है, गोडावन जो कि राज्य पक्षी है, राज्य जंतु कौन है, चिंकारा है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो पदार्थ की किस अवस्था में अणुओं के मध्य की दूरी न्यूनतम होती है? तो आपको पता है अणु जो रहते हैं मॉलिक्यूल्स होते हैं, अलग-अलग पदार्थ में अलग-अलग रहते हैं। सबसे ज़्यादा जो गैस में रहते हैं, फिर द्रव में रहते हैं, फिर प्लाज्मा में रहते हैं और सबसे ज़्यादा जो है ठोस में रहते हैं। तो सॉलिड स्टेट में यदि कोई आपका पदार्थ है, कोई, ए, कोई चीज़ है, तो उसमें सबसे ज़्यादा अणु जो है दूरी सबसे न्यूनतम रहती है, सबसे न्यूनतम रहती है, इसलिए तो उसका वो मास ज़्यादा रहता है। आगे देखते हैं कौन सा राज्य टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, आपको पता भी होगा, इसे भारत का हृदय प्रदेश भी कहते हैं, जो कि आपका उत्तर है आपका मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश जो है वो सही उत्तर है कि इसे टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा 625 टाइगर्स हैं और सबसे ज़्यादा यहाँ पर नेशनल पार्क्स भी हैं, आपके टाइगर रिजर्व्स भी हैं। टाइगर रिजर्व की बात करें तो भारत में सबसे ज़्यादा जो टाइगर रिजर्व्स हैं वो मध्य प्रदेश में हैं। बात करें बांधवगढ़ में, तो यहाँ पर बांधवगढ़ एक फेमस है जहाँ पर सबसे ज़्यादा आपके टाइगर पाए जाते हैं, तो और यहाँ पर टाइगर की डेंसिटी भी सबसे ज़्यादा है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में, नेशनल पार्क में। इसी में रिलेटेड एक और है टाइगर स्टेट, तो आपका मध्य प्रदेश हो गया। यदि लॉइन स्टेट की बात की जाए, लॉइन स्टेट की, तो लॉइन स्टेट जो है वो आपका कहा जाता है गुजरात को। ये भी आपको एक फैक्ट याद रखना है, लॉइन स्टेट कहा जाता है। और पश्चिम बंगाल में एक सुंदरवन डेल्टा है, वहाँ पर आपका ए, इसी में बात करें तो गुजरात जो है, गुजरात में जो एशियाई हमारे शेर पाए जाते हैं, एशियन लॉइन पाए जाते हैं, एशियाई शेर पाए जाते हैं। और पश्चिम बंगाल में जो है एक सुंदरवन डेल्टा है, आपको पता है सुंदरवन जो है सबसे ज़्यादा बायो बायोडाइवर्सिटी हमारे इंडिया में पाई जाती है सुंदरवन में। वहाँ पर जो है royal, the royal Bengal tiger पाया जाता है, द रॉयल बंगाल टाइगर पाया जाता है। ये ये आपको याद रखना है। एक और फैक्ट इससे बन जाता है कि बाघ दिवस कब मनाया जाता है, ये भी आ जाता है कई बार एग्जाम में। तो हर साल उनतीस जुलाई, ट्वेंटी नाइन जुलाई को आपका बाघ दिवस मनाया जाता है। बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसका वेग, वेलोसिटी या स्पीड अधिकतम होती है? हवा की होती है, स्ट्रीम की हो, जलधारा की होती है, ध्वनि की या प्रकाश की? तो आपको पता है कि प्रकाश की जो लाइट की सबसे जो ज़्यादा स्पीड होती है कितनी होती है? थ्री लाख किलोमीटर पर सेकेंड इसकी क्या होती है, इसकी स्पीड होती है। इसी में एक लाइट ईयर पूछा जाता है, एक दूरी मापने का एक मात्रक होता है, यूनिट होती है लाइट ईयर। तो एक प्रकाश लाइट वर्ष का क्या कहा जाता है कि एक साल में लाइट द्वारा जो चली गई दूरी को एक लाइट ईयर कहा जाता है, वायु या निर्वात में, वैक्यूम में या फिर एयर में। एक लाइट ईयर कितने के बराबर होता है? तो ये जो होता है nine point four four five या four six into ten to the power fifteen metre के ये हो जाता है। और यदि बात करें किलोमीटर की तो किलोमीटर में ये हो जाता है nine point four six into ten to the power twelve kilometre हो जाता है ये लाइट ईयर। ये दूरी का मात्रक है, या डिस्टेंस का यूनिट है, आपको याद रखना है। तो प्रकाश हो गया आपका। ध्वनि की चाल कितनी होती है? तो ध्वनि की जो स्पीड होती है अलग-अलग मीडियम में अलग-अलग होती है। बात करें एयर में, वायु या निर्वात में, तो तीन सौ बत्तीस, three thirty two metre per second इसकी होती है। और कई बार ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ध्वनि की जो चाल रहती है वो किसमें ज़्यादा रहती है, आपकी सॉलिड में, लिक्विड में या फिर गैस में। तो सबसे ज़्यादा जो रहती है आपकी सॉलिड में रहती है, क्योंकि सॉलिड में आपको पता है मॉलिक्यूल पास पास में रहते हैं, तो सबसे ज़्यादा एल्यूमिनियम के रहती है। तो एल्यूमिनियम में जो है वो बहुत ज़्यादा रहती है, छः हज़ार के आसपास रहती है। लिक्विड की बात करें तो लिक्विड में चौदह सौ कुछ तिरासी रहती है जल में, ये बहुत ज़्यादा है। और गैस में आपको पता है तीन सौ बत्तीस, three hundred thirty two metre per second रहती है। तो सबसे ज़्यादा सॉलिड में पाई जाती है ध्वनि की चाल। तो आपका जो इस प्रश्न का सही उत्तर है कि सबसे ज़्यादा वेलोसिटी स्पीड किसकी होती है, तो वो होती है आपकी प्रकाश की, लाइट की। बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। तो ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत क्या है? तो रिन्यूएबल सोर्सेस ऑफ एनर्जी, तो कोल कोयला है, पेट्रोलियम है, पौधे हैं या फिर यूरेनियम है।
तो यहाँ पर कोयला भी है, वो भी एक लिमिटेड सोर्स होता है, पेट्रोलियम भी, यूरेनियम है। तो ये सारे कैसे हैं, ये अनवीकरणीय या नॉन रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेस हैं। यहाँ पर हम प्लांट्स को कह सकते हैं कि वो जो है आपके रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्स हैं। वो किन्हें कहा जाता है रिन्यूएबल, जिनका या तो असीमित है, इनफाइनाइट उनके सोर्सेस हैं एनर्जी सोर्सेस के, या फिर जब तक हमारे ह्यूमंस हैं, मानव है, तब तक तो वो हैं ही, तो कम से कम मानव के रहने तक यदि हैं वो, तो वो क्या है, रिन्यूएबल एनर्जी ऑफ सोर्सेस कहलाते हैं। इसमें आपके प्लांट्स जो हैं वो सही उत्तर हो जाएंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। एक पक्षी है, एक बर्ड है जो चोंच के नीचे एक थैली जैसी संरचना होती है, उन्हें मछली पकड़ने में मदद करती है। तो ये कौन सा पक्षी कहलाता है? ये आपका पेलिकन बर्ड कहलाता है, इसे आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। कौन अपना अधिकांश समय हवा में उड़ने में व्यतीत करते हैं, ज़्यादातर फ्लाई करते रहते हैं, कौन से वो पक्षी हैं? तो वो हमारे हैं चील और गिद्ध हैं, ईगल और वल्चर हैं। ये हमारे ज़्यादातर टाइम जो है फ्लाइंग में उड़ते रहते हैं। आपने देखा होगा बहुत आसमान के ये बादलों के ऊपर भी अब चले जाते हैं कई बार। कहाँ पर? बादलों के ऊपर, बादलों के ऊपर जो शुरू हो जाता है हमारा स्ट्रेटोस्फीयर, तो उसके आसपास रहते हैं, क्योंकि बादल के ऊपर तो वही हो जाता है, बिल्कुल क्लियर स्काई दिखता है, और वहाँ से क्या है देखते हैं अपने शिकार को। और इस, इसलिए ये गिद्ध हमेशा इसमें रेड डाटा बुक में भी इसका नाम है, क्योंकि ये विलुप्त प्राय प्रजाति में आती है। आगे देखते हैं, वह कौन से पक्षी हैं जो उड़ नहीं सकते हैं? बर्ड्स कौन से हैं? शुतुरमुर्ग हैं, ईमू है, दोनों। तो ये दोनों शुतुरमुर्ग दे, देखा होगा आपने, ये काफ़ी भारी रहता है, इसका दस किलो का तो ओनली अंडा रहता है, इसका एग रहता है, तो वजन के कारण ही उड़ नहीं पाते। सेम you ईमू भी होता है, उसी तरह का शुतुरमुर्ग जैसा होता है। तो ये जो दोनों पक्षी ऐसे हैं जो उड़ नहीं सकते हैं पंख होते हुए भी। आगे देखते हैं, जल को जलवाष्प में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? What is the process of converting water into the water vapour. तो आपको पता होगा हमारे जो कपड़े होते हैं वो सूख करके वो जो पानी जाता कहाँ है हमारा, उसी वायुमंडल में, इसी धरती पर ही रहता है। तो यही तो चीज़ क्या कहलाती है आपका, यही चीज़ कहलाती है आपका वाष्पीकरण कहलाती है, इवेपोराइज इवेपोरेशन कहलाती है वाष्पीकरण। तो जल का जो है गैस फॉर्म में बदल जाना वो कहलाती है आपका इवेपोराइजेशन कहलाता है। आगे देखते हैं उत्सर्जन, संघनन, पानी। उत्सर्जन क्या कहलाता है? तो एमिशन जो हो गया आपका, तो जो मेटाबॉलिक रिएक्शंस होती हैं, हमारे शरीर की क्रियाएँ होती हैं, उसके फलस्वरूप जो पदार्थ बचता है वो जो उसको निकालना शरीर से बाहर हमारा एमिशन कहलाता है। संघनन का ये है कि आपने जब वाटर साइकिल पढ़ा होगा तो पानी जो है, मान लीजिए तालाब है, समुद्र है, ये मान लीजिए सी है, तो इसका जो पानी जाता है ऊपर आपका वाटर वेपर के फॉर्म में, जो कि आपका इवेपोराइजेशन कहलाता है, इवेपोराइजेशन। यही जब यहाँ पर ऊपर कुछ फॉर्म सॉलिड में हो जाता है और जब वो चेंज होता है वापस तो किसमें संघनन कहलाता है कि तो यहाँ पर जो सॉरी ये गैस से जो लिक्विड में चेंज होता है यहाँ पर, तो गैस से जो लिक्विड में चेंज होता है जो बारिश के रूप में आता है उसे हम कंडेंसेशन कहते हैं, कंपैक्शन नहीं कहते हैं इसको, कंडेंसेशन कहते हैं कि कंडेंस हो जाता है पानी हमारा, संघनन कहलाता है वो। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, यही प्रश्न आ गया वापस से कि जलवाष्प को जल में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो इसे हम संघनन कहते हैं, कंडेंसेशन कहते हैं, कंडेंसेशन। तो अगले बढ़ते हैं, बाकी आपको समझ में आगे ही गया होगा। द्रव्यमान जो कि मास होती है उसकी यूनिट क्या होती है, आ, इसी के ऊपर मैं एक और बताना चाहता हूँ कि जो कई बार क्वथना ये भी आता है आपका, मेल्टिंग पॉइंट आता है और बॉइलिंग पॉइंट भी आता है कई बार पूछने के लिए। तो बॉइलिंग पॉइंट क्या कहलाता है किसी वाटर का? तो जनरली अभी हम प्राइमरी छोटी क्लासों में हम यही पढ़ते आए हैं कि पानी जिस टेम्परेचर पर उबलने लगता है, बॉईल करने लगता है वो है। लेकिन इसमें एक और जो ऐड हो जाता है कि एक एटीएम प्रेशर पर जो हमारा एटमॉस्फेयर का प्रेशर रहता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर रहता है, एक एटीएम जो रहता है उसकी उपस्थिति में पानी जो है जितने डिग्री पर उबलने लगता है वो कहलाता है हमारा क्या, बॉइलिंग पॉइंट, जो कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इसीलिए तो आप देखिएगा जब पहाड़ों पे कभी माउंटेन्स पे आपका जो रहता है इसका बॉइलिंग पॉइंट जो होता है वो बढ़ जाता है। वो क्यों बढ़ जाता है? क्योंकि वहाँ पर प्रेशर जो है वो कम हो जाता है, इसीलिए वहाँ पर दाल वगैरह कुछ आप खाना बनाते हैं वो देर से पकता है। तो और मेल्टिंग पॉइंट क्या कहलाता है? मेल्टिंग पॉइंट ये कहलाता है कि एक एटीएम दाब पर जो है कोई भी लिक्विड ठोस से सॉलिड से लिक्विड में चेंज होने की प्रक्रिया, लिक्विड में चेंज होना स्टार्ट कर देता है तो वो आप उसका मेल्टिंग पॉइंट कहलाता है। आगे बढ़ते हैं, द्रव्यमान को किसमें मापा जाता है? तो द्रव्यमान आपको पता है किलोग्राम ग्राम में मापा जाता है। यही इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखते हैं, किसी वस्तु द्वारा घेरा गया स्थान उसका क्या कहलाता है? तो वस्तु जो स्थान घेरती है वो उसका आयतन कहलाती है, वॉल्यूम कहलाती है। इसी से मुझे एक याद आ रहा है कि आर्किमिडीज के आपको लॉ याद कर लेने चाहिए। आर्किमिडीज के लॉ जो हैं वो एक उत्प्लावक बल जो होता है, उत्प्लावक बल, उत्प्लावक बल क्या होता है?
इसको हम इंग्लिश में बायंसी फोर्स भी कहते हैं। बायंसी फोर्स क्या कहलाती है? आपने कभी पानी में आपने नहाया होगा तो कब कोई चीज़ आप उठाइए उसमें कोई, तो वो क्या है उसका लाइट वो फील होगी, वो हल्की लगेगी। वो हल्की क्यों लगती है? क्योंकि वजन तो वही रहता है। वो इसलिए लगती है क्योंकि कोई चीज़ यदि पानी में डूबी है तो उसमें एक अपोजिट डायरेक्शन में एक बल लगता है, उसको क्या बोलते हैं? बायंसी फोर्स कह ले, कहते हैं। ये बायंसी फोर्स कहलाता है। और इसमें एक और चीज़ आते हैं कि कौन सी चीज़ें जो हैं पानी में डूब जाती हैं, कौन सी तैरती हैं, ये उस वक्त व्यक्ति, उस वस्तु के किस पर, घनत्व पर डिपेंड करता है और आयतन पर डिपेंड करता है, आपकी डेंसिटी और वॉल्यूम पर डिपेंड करता है। कई बार ये क्वेश्चन आता है कि जो लोहे की नेल रहती है, कील रहती है आयरन की, वो डूब जाती है और पानी से जहाज जो बने वो क्या रहते हैं, वो नहीं डूबते हैं। तो वहाँ पर क्या है कि वो दोनों का घनत्व तो सेम है क्योंकि दोनों लोहे के बने हैं, लेकिन यहाँ पर जो वॉल्यूम है वो बढ़ा दिया गया है किसका, एक शिप का, जहाज का, इसलिए वो डूबती नहीं है। आगे देखते हैं अगले प्रश्न की ओर, कौन सी गैसें पानी में घुल जाती हैं? तो यहाँ पर ऑक्सीजन तो घुल ही जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड घुल जाती है, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन के फॉर्म में नहीं घुलती, उसको अमोनिया के फॉर्म में घुलती है। एन एच जो आपका फोर रहता है, अमोनिया की फॉर्म में वो घुल जाती है पानी में। तो उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, वह कौन से पक्षी हैं जो तालाबों, नदियों और झीलों के पास रहते हैं? तो गिद्ध, बतख है आपके, कौवे, उल्लू हैं, तोता। आपको पता चल गया होगा बतख और क्रेन जो है, डक एंड क्रेन जो है वो आपके ज़्यादातर तालाब, नदियाँ, झीलों के पास रहते हैं। अगला प्रश्न है, सार्वत्रिक विलायक किसे कहा जाता है? Who is known as the universal solvent? तो नमक, ऑयल, शुगर, वाटर। तो आपको वाटर पता होगा, अपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा इसको। वाटर जो है आपका यूनिवर्सल सॉल्वेंट माना जाता है क्योंकि ज़्यादातर चीज़ें जो हैं इसमें घुल जाती हैं। आगे देखते हैं, मौसम का, मौसम विज्ञान का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो जाते हैं कि कई बार आता है कि सेल का अध्ययन क्या कहलाता है, आपको साइटोलॉजी पता है, अलग-अलग चीज़ों की जो स्टडी है उसको क्या नाम दिया जाता है, ये प्रश्न जनरली एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो study of science, study of weather क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है आपका मेट्रोलॉजी, मौसम विज्ञान कहलाता है। कई बार हिंदी में दिया होगा आपका मेट्रोलॉजी, तो आपका ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। चार आर क्या है? ये भी आजकल काफ़ी चर्चा का विषय है हमारे देश में। तो चार ये क्या है आपका, reduce, reuse, recycle and refuse. कम करें आपका, पुनः उपयोग करें, रिसाइकिल करें और अस्वीकार करें।
तो देखते हैं यहाँ पे अस्वीकार करें, ये तो नहीं होना चाहिए इसका। यहाँ पर आपका रीस्टोर आ जाता है, आ, पुनः उसका भंडारण करें तो उसका रीस्टोर आ जाता है चौथे नंबर पर। कहीं पर ये ऑप्शन आपको मिलता है रीस्टोर का, तो वो आप लगाएंगे। तो हमें जो प्राकृतिक चीज़ें हैं यूज़ करते हैं उनको तो कम करना है। कम करने का मतलब जितना ज़रूरत है। रीयूज़ मतलब यदि वो रीयूज़ हो सकता है उसका तो वो करना है। फिर रिसाइकिल करना हमें आना चाहिए और रीस्टोर करना आना चाहिए। जैसे हम पानी की कमी है तो पानी को हमें रीस्टोर भी करना है, चाहे वो सोक पिट बनवाएं घर पर और चाहे पेड़ लगाएं, ये सारी चीज़ें करके ये जो पर्यावरण की चीज़ों का हम जो यूज़ करते हैं जब पृथ्वी की चीज़ों का, तो ये जो फोर are इसी सेंस में यूज़ होता है, reduce, reuse, recycle and restore. तो ये है, और बाकी आपके ऑप्शन जो सही नहीं होंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो वन महोत्सव हर साल कब मनाया जाता है? अभी आपने देखा है इस सेकेंड से आपके एट्थ अक्टूबर तक ये मनाया जाता है। तो आपका जो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है, कोलकाता की राजधानी, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। तो कोलकाता की राजधानी आपकी पश्चिम बंगाल हो जाती है। एक क्वेश्चन है आपका, रिसेंट में ही, हाल में ही, इस साल ही दो यूनियन टेरिटरी को मिलाकर के एक बनाया गया है। अभी आपके पास आठ यूनियन टेरिटरी हैं, जबकि पहले कितनी थी? सात थी। उसके बाद दो जो यूनियन टेरिटरी कौन सी बनी है आपकी? कश्मीर बनी है, जम्मू जिसे कह सकते हैं जम्मू बनी है, और दूसरी लद्दाख बनी है। तो हो जाना चाहिए था नौ, लेकिन फिर भी आठ हैं, क्योंकि कोई दो ऐसी यूनियन टेरिटरी हैं जिनको मिलाकर के एक कर दिया गया है। तो वो आप क्या करेंगे, कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा इस प्रश्न का उत्तर। तो आज की वीडियो मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी, कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी जो आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। तो हमारी वीडियोस को देखते रहिए, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much for watching this video.